25 upon 2 into 2 into 100 की पावर 3 25 upon 2 तो वो हो गया हाफ फिल्ली है तो interest आदा हो जाएगा तो 2 से मंटिपलाएगा into 100 यह हो जाएगा 4 times तो कितना हो जाएगा 4 2 सा 8, 8 2 सा 16, 17 16 plus 1 17 की पावर 3 यह 16 ऊपर चला जाएगा अड़ी 17 नीचे आ जाएगा ठीकी चलिए मंटिपलाएग करते है 17 into 17 into 17 4913 कट गया अब 16 into 16 into 16 आया 4096 यह प्रैंसिपल के बराबर हो गया क्लियर बटा है कोईशन नमबर 4 the interest on sum 2000 is being compound annually at the rate of 4% per annum find the period for which the compound interest is रुपीज 163.20 मेटा फॉर्मूला क्यों हो जाएगा compound interest निकालने का P is equal to 1 प्लस आर अपॉन हंड्रेट ठीक है की पावर एंड माइनस 1 तीर हो गया आपको यहाँ पर time given नहींगे compound interest given है 163.20 principle आपको given है आपको 2000 रुपीज 2000 रुपीज क्रेंसल given है compound interest given है rate 4% given है आपको तो bracket में हो जाएगा 1 प्लस 4 अपॉन हंड्रेड की पावर एंड माइनस 1 ठीक है बेटा अब चलिए इसको शुरू करने करना यह multiply में तो डिवाइड में आ जाएगा 163.20 upon 2000 ठीक है बेटा और यह 2 के बाद point है तो यहाँ से टालिए into 100 अब अंदर बचाए आपका 100 प्लस 4 माइनस 1 ठीक है 0 से 0 कैंसल कर दीजे यह हो जाएगा 163.20 अपॉन 1,2,3 और 1 के 4 0 लग गए यह माइनस 1 इतर आके प्लस का 1 हो जाएगा इस इकल टू हो जाएगा 104 की पावर 100 की पावर ठीक है बेटा अब इसको कर लीचे 163.20 प्लस बार्फ जाएगा